तो प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 कक्षा नौवीं विज्ञान विषय का पूरा क्वेश्चन पेपर और इसका सॉल्यूशन। तो प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट हमारी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिएगा प्यारे विद्यार्थियों, बिना किसी देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते और समझते हैं कि आपका कक्षा नौवीं का विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर दोस्तों परीक्षाओं में किस प्रकार का आएगा, कितने क्वेश्चन दोस्तों परीक्षाओं में यहाँ से पूछे जाएंगे और इन सब की तैयारी आपको किस प्रकार से कर लेनी है। तो देखिएगा प्यारे विद्यार्थियों, आपका जो विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर होगा बिल्कुल आपका दोस्तों इसी प्रकार का होगा जैसा कि दोस्तों हमारे द्वारा यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है। तो चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और समझते हैं कि आपका कक्षा नौवीं का विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर आपका परीक्षाओं में किस प्रकार का आएगा, कितने क्वेश्चन दोस्तों परीक्षाओं में यहाँ से आपसे पूछे जाएंगे। आज दोस्तों मेरे द्वारा यहाँ पर आप सभी को आपके पेपर में आने वाले क्वेश्चन नंबर छः से लेके और तेईस तक के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो इसलिए आप सभी लोग इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट समय तक जरूर देखेंगे ताकि दोस्तों आप सबको पूरा का पूरा विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर समझ में आ सके। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को पूरा लास्ट समय तक देख लिया तो आप ये समझिएगा कि पूरा का पूरा दोस्तों आपका कक्षा नौवीं का सिलेबस यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद में आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए आपको एक अलग से वीडियो मिल जाएगा, आप उसको भी देख लीजिएगा। मगर दोस्तों यहाँ पर मैं आपको केवल और केवल आपके क्वेश्चन नंबर छः से लेके और आपके क्वेश्चन नंबर बीस क्वेश्चन आएंगे, सर बीस बाईस क्वेश्चन आएंगे, यहाँ तक का पूरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रत्येक क्वेश्चन और उसका सॉल्यूशन यहाँ पर। तो देखिएगा प्यारे विद्यार्थियों, आपका जैसा कि ये पाँच, ये आपका जो पार्ट है हमारे आसपास के पदार्थ, इस पार्ट में से दोस्तों कौन-कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आपको पढ़ लेने चाहिए। तो देखिएगा दोस्तों, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आज मैं आपको इस पार्ट के बता रहा हूँ। देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, आप सब लोग दोस्तों यहाँ से देख सकते हो। स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इससे पदार्थ का कौन सा गुण परिचित होता है। इसके अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है आपको दोस्तों हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों आज आपको ऐसे क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं जो कि दोस्तों बिल्कुल आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। अगर दोस्तों आपने यहाँ से इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आप ये समझिएगा दोस्तों कि पूरे के पूरे दोस्तों आईएमपी क्वेश्चन आज मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहा हूँ। अगर दोस्तों आपने इन क्वेश्चन को देख लिया तो आप ये समझिएगा कि पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर दोस्तों आपका इसी जगह से बनकर आने वाला है। तो अगला क्वेश्चन ये, पदार्थ के कणों की क्या विशेषता होती है, आप सब लोग दोस्तों यहाँ से इसको देख लेंगे। और उसी के अलावा अगला क्वेश्चन, वायुमंडलीय गैसों को द्रव्य में परिवर्तन करने के लिए कौन सी विधि सुझाई जाती है। और उसके अलावा अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, गर्म शुष्क दिन में कूलर अधिक ठंडा क्यों होता है। ये वाला क्वेश्चन दोस्तों बिल्कुल आप लोग यहाँ से याद कर लेंगे। और उसी के अलावा अगला क्वेश्चन दे रखा है, गर्मियों में घड़े का जल ठंडा क्यों होता है। यहाँ से आप लोग दोस्तों इस क्वेश्चन को देख लेंगे और पूरा का पूरा दोस्तों आप लोग याद कर लेंगे। देखिएगा उसी के अलावा अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, एसीटोन पेट्रोल व इत्र डालने पर हमारी हथेली ठंडी क्यों हो जाती है। तो यहाँ से दोस्तों आप सब लोग इस क्वेश्चन को भी याद कर लेंगे। और एक ये वाला क्वेश्चन आप लोगों को देख लेना है, कप की अपेक्षा प्लेट में चाय या दूध जल्दी ठंडा क्यों हो जाता है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन यहाँ से समांगी और विषमांगी मिश्रण में अंतर, बिल्कुल दोस्तों हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों आपको सुबह ये पेपर में देखने को मिलेगा, इसलिए आप सभी लोग दोस्तों अभी से इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। और आगे देखा जाए तो अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, यहाँ से आप लोग दोस्तों इस क्वेश्चन को देख सकते हो, क्या दिया गया है, यौगिक के गुण लिखिए। जी हाँ दोस्तों, यौगिक में क्या क्या गुण होते हैं ये आपको बताने हैं, तो आप सब लोग दोस्तों यहाँ से इनको देख लेंगे। बिल्कुल दोस्तों आपसे क्वेश्चन पेपर में परीक्षा में पूछा जाएगा कि दोस्तों यौगिक के क्या क्या गुण होते हैं। अगर दोस्तों आपने इस क्वेश्चन को याद कर लिया अच्छे से तो बिल्कुल दोस्तों आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से आपको ये वाला जरूर कर लेना चाहिए, टिंडल प्रभाव क्या है, यह दैनिक जीवन में कहाँ कहाँ दृष्टिगोचर होता है। और उसी के अलावा एक ये वाला क्वेश्चन दोस्तों आपका जो कोशिका वाला पार्ट है उसमें से दोस्तों आपको एक ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल याद कर लेना अच्छे से, कोशिका की खोज किसने और कैसे की। इसके अलावा अगला ये वाला क्वेश्चन, कोशिका को जीवन की संरचनात्मक इकाई क्रिया इकाई क्यों कहते हैं, तो ये वाला क्वेश्चन भी आप लोग दोस्तों याद कर लेंगे। और उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, प्लाज्मा झिल्ली का वर्णात्मक परिगम्य झिल्ली क्यों कहते हैं, तो यहाँ से दोस्तों आप सब लोग दोस्तों इस क्वेश्चन को याद कर लेंगे। और उसी के अलावा दोस्तों आगे ये क्वेश्चन दिया गया, वेरी मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन दोस्तों आज मेरे द्वारा यहाँ पर आपको बताए जा रहे हैं। अगर दोस्तों आपने यहाँ से क्वेश्चन नंबर छः से लेके और ये समझिएगा कि आपने बाईस तक के पूरे के पूरे क्वेश्चन दोस्तों आपके यहाँ से तैयार हो जाएंगे, तो इसलिए आप सभी लोग दोस्तों पूरा का पूरा वीडियो जरूर देखें। और दोस्तों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए एक अलग से वीडियो बनाकर मेरे द्वारा डाल दिया गया है, मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपने उस वीडियो को भी देख लिया होगा। देखिएगा आगे अगर देखा जाए तो यहाँ से आप इस क्वेश्चन को ले सकते हो, लाइसोसोम को आत्मघाती थैली क्यों कहते हैं। देखिएगा दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, आप सब लोग दोस्तों यहाँ से इसको समझ लेंगे और इसका याद कर लेंगे। उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, देखिएगा दोस्तों पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर। जी हाँ दोस्तों, कौन सी में, पादप कोशिका में और जंतु कोशिका में यहाँ से आपसे अंतर पूछा गया है। देखिएगा दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, इसमें सेलुलोज की बनी दृढ़ कोशिका भित्ति पाई जाती है और इसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। पादप कोशिका में लवक पाए जाते हैं और इसमें लवक नहीं पाए जाते हैं। देखिएगा दोस्तों इसके अलावा अगला ये दिया गया है और उसी के अगला ये दिया गया है। आप पूरी तरह से दोस्तों इसको याद कर लीजिएगा दोस्तों, पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर वेरी मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है दोस्तों इस पार्ट का, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपसे परीक्षा में ये वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसलिए आप लोग यहाँ से इसको याद कर लेंगे। और उसी के अलावा दोस्तों आगे देखा जाए तो आगे के एक क्वेश्चन दोस्तों आपको यहाँ से याद कर लेने हैं, फ्लोएम के कार्य, जाइलम के कार्य और उसी के अलावा दोस्तों आगे यहाँ पर देखा जाए तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा घर क्यों कहते हैं। तो देखिएगा दोस्तों आधा क्वेश्चन तो यहाँ से आपको ये याद कर लेना है कि माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा घर क्यों कहा जाता है, और ये इसके बाद का उत्तर दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ये वाला दिया गया है, आप लोग यहाँ से इसको नोट कर लेंगे पूरा का पूरा।
जो कि इसका बच गया था। तो आप पहले एक स्क्रीनशॉट यहाँ से ले लेंगे इसका ये, और यहाँ तक का ये, और इसके वाले के बाद का दोस्तों कंटिन्यू यहाँ से आपको लिखना है। देखिएगा ये मैंने बता दिया आपको, यहाँ तक का लिख लें आप लोग। और उसी के अलावा दोस्तों अगर आगे देखा जाए तो आगे देख सकते हो दोस्तों आपका जो अध्याय छः है ऊतक वाला, ऊतक वाले पार्ट में से दोस्तों आपको क्या क्या पूछे जाएंगे। एक तो ये वाला क्वेश्चन, ऊतक क्या होते हैं, बहुकोशिका जीवों में ऊतकों का क्या उपयोग होता है, ये बिल्कुल दोस्तों आपको परीक्षा में सुबह देखने को मिलेगा। आप सभी लोग दोस्तों इसलिए अभी आपके पास में काफ़ी समय बचा है, आप सभी लोग दोस्तों इनका रिवीजन अच्छे से कर लेंगे। देखिएगा एक ये वाला क्वेश्चन दिया गया है, बहुकोशिका जीवों में ऊतकों का क्या उपयोग होता है, तो यहाँ से आप लोग दोस्तों इस क्वेश्चन का रिवीजन कर लेंगे। और उसी के अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, पौधों में सरल ऊतक जटिल ऊतक से किस प्रकार भिन्न होते हैं, तो आप लोग दोस्तों यहाँ से इसका रिवीजन भी कर लेंगे। और उसी के अलावा दोस्तों आगे दिया गया है ये क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, देखिएगा रंध्र क्या होते हैं, आप लोग दोस्तों यहाँ से इसको याद कर लेंगे अच्छे से। और उसी के अलावा दोस्तों यहाँ से आपको चाल और वेग में बिल्कुल दोस्तों मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है इस पार्ट का, ये बिल्कुल आपसे दोस्तों हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा। तो इसलिए आप सभी लोग दोस्तों यहाँ से इस क्वेश्चन का रिवीजन जरूर कर ले। चाल और वेग में अंतर दोस्तों हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों आपसे बिल्कुल परीक्षा में पूछा जाएगा ये क्वेश्चन। आप लोग दोस्तों यहाँ से इसको अच्छे से याद कर लेंगे। वेरी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है दोस्तों इस पार्ट का, आप सभी लोग दोस्तों यहाँ से इसको देखेंगे, समझेंगे और इसको याद कर लेंगे दोस्तों। पूरा का पूरा क्वेश्चन दोस्तों आपसे परीक्षा में इसी प्रकार का पूछा जाएगा, जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ से आपको बता रहा हूँ। तो आप सब लोग दोस्तों यहाँ से इनको देखते चलेंगे और पूरा का पूरा दोस्तों इसको याद कर लेंगे। चलिएगा दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर दिया गया है, देखिएगा क्या लिखा है, विस्थापन किसे कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, विस्थापन किसे कहा जाता है, आप सब लोग दोस्तों यहाँ से आपको याद कर लेंगे। देखिएगा इसी के अलावा दोस्तों यहाँ से आप लोग देख सकते हो विस्थापन एवं दूरी में अंतर स्पष्ट कीजिए। देखिएगा दोस्तों यहाँ से आप लोग देख सकते हो दूरी और विस्थापन किसे कहते हैं। देखिएगा दोस्तों दूरी किसे कहते हैं और विस्थापन किसे कहते हैं, यहाँ पर दोस्तों आप लोग इसको देख सकते हो। तो देखिएगा ये अदिश राशि है, ये सदिश राशि है। देखिएगा और उसी के अलावा दोस्तों खासकर दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ वेरी मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है दोस्तों, हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों आपकी परीक्षा में आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए आप सब लोग दोस्तों यहाँ से इस क्वेश्चन का रिवीजन कर लेंगे। देखिएगा और उसी के अलावा आगे ये वाला क्वेश्चन, बस की छत पर रखे सामान को रस्सी से क्यों बांधा जाता है, वेरी मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है दोस्तों इस पार्ट के, आप सभी लोग दोस्तों यहाँ से देख लेंगे। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम लिखिए, हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों आपके पेपर में आपको देखने को मिलेगा ये ये वाला क्वेश्चन जरूर बिल्कुल आप लोग दोस्तों यहाँ से इसको नोट कर लेंगे और इसको याद भी कर लेंगे। तो देखिएगा आप इसी के साथ में दोस्तों आगे देखते हैं। तो देखिएगा आप लोग यहाँ से दोस्तों देख पा रहे हो इस वाले क्वेश्चन को, द्रव्यमान और भार में अंतर। जी हाँ दोस्तों, आपसे द्रव्यमान और भार में अंतर पूछा जाएगा। आप सभी लोग दोस्तों यहाँ से इसको नोट कर लेंगे और इसको याद भी कर लेंगे। देखिएगा क्या लिखा गया है, ये एक अदिश राशि है, ये एक सदिश राशि है, द्रव्यमान भी भौतिक राशि या पूरा का पूरा दोस्तों आप लोग यहाँ से इसको नोट कर लेंगे और याद भी कर लेंगे।
देखिएगा, इसी के अलावा अगला क्वेश्चन दिया गया है, उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं, पानी की सतह पर रखने पर कोई वस्तु तैरती या डूबती है क्यों? तो देखिएगा दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन आप बिल्कुल याद कर लेंगे। और उसी के अलावा आगे देखा जाए तो यहाँ से आपको दोस्तों एक ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल याद कर लेना चाहिए, गुरुत्वीय तरंग किसे कहते हैं, न्यूटन का सार्वत्रिक नियम दोस्तों आपसे पूछा जाएगा। और उसी के अलावा दोस्तों गति के तीन समीकरण लिखिए, तो ये आप लोग दोस्तों यहाँ से देख लेंगे इसको। हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों आपका जो पेपर होगा उसमें दोस्तों जो जो क्वेश्चन मेरे द्वारा यहाँ पर दिखाए गए हैं वो बिल्कुल दोस्तों आपसे पूछे जाएंगे। खासकर आप दोस्त दोस्तों जंतु कोशिका और पादप कोशिका में अंतर आप लोग इसको भी याद कर लेंगे। देखिएगा, मैंने पहले भी आपको बता दिया है, तो आप सब लोग दोस्तों यहाँ से ये वाला याद कर लें, ये आपके लिए ज़्यादा सरल होगा। इसी के साथ में दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे पूरा करते हैं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।